अब हम देखते हैं bar chart के बारे में। bar chart क्या होते हैं, बार क्या होते हैं, इनके क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं। bar chart लाइन chart से थोड़ा सा एडवांस chart होता है। लाइन chart में सिर्फ हम क्लोज प्राइस देख रहे थे, लेकिन bar chart के अंदर ओपन, हाई, लो, क्लोज ये चारों चीजें हम एक साथ देख सकते हैं। Basically bar chart western technique है, इसे अमेरिका में डेवलप किया गया था। अब हम केवल बार को देखें। जब हम प्राइस को बार के जरिए रिप्रेजेंट करते हैं तो उसे हम bar chart कहते हैं। अब ये बार क्या है? बार एक तरीके का सिंबल है, जैसे कि कैंडल होता है या फिर लाइन होता है। सबसे पहले हम ये देखें कि एक दिन के लिए बार बनता कैसे है। O H L C, open, high, low, close, ये प्राइस के चार कंपोनेंट होते हैं किसी भी एक दिन में या किसी भी एक टाइम पीरियड में। जब हम बार को देखते हैं तो उसमें दो तरीके की कलर कोडिंग हम देख पाते हैं, ग्रीन कलर और रेड कलर। अब ये ग्रीन कलर और रेड कलर किस तरीके से डिसाइड होते हैं? अगर कोई शेयर अपने ओपन प्राइस से ऊपर जाकर के क्लोज होता है, यानी कि सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पर जहां जिस पॉइंट पर वो शेयर खुला था उस पॉइंट से वह ऊपर की तरफ जाकर के क्लोज होता है, उस बार का कलर ग्रीन होगा। अगर कोई शेयर सुबह खुलने के बाद शाम को उस ओपन प्राइस से नीचे बंद होगा तो उसका कलर रेड कलर होगा। यानी कि इन बार के कलर के आधार पर हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि प्राइस सुबह जहां खुला था उससे ऊपर बंद हुआ है, और इन बार के कलर को देख करके हम ये कह सकते हैं कि प्राइस जहां खुला था उससे नीचे की तरफ बंद हुआ है। ग्रीन कलर मतलब बुलिश बार, रेड कलर मतलब बियरिश बार। अब यह ग्रीन और रेड चार्टिंग प्लेटफॉर्म के हिसाब से चेंज किए जा सकते हैं। आप इसकी जगह व्हाइट कलर भी ले सकते हैं, आप इसकी जगह ब्लैक कलर भी ले सकते हैं, या इसकी जगह ब्लू कलर भी ले सकते हैं, और इसकी जगह कोई और चौथा कलर ले सकते हैं या रेड ही रख सकते हैं। ये सिर्फ चार्टिंग प्लेटफॉर्म पर निर्भर करता है। बस हमें यह ध्यान रखना है कि अगर हमने बुलिश बार को ग्रीन कलर से डिनोट किया है तो जब भी हम ग्रीन बार देखेंगे तो जहां वो खुला उससे ऊपर जाकर के वो बंद हुआ है, और अगर हमने रेड बार देखा है तो जहां वो खुला है उससे नीचे जाकर के वह बंद हुआ है। किसी भी एक बार में हमें तीन चीजें दिखाई देती हैं, एक तो बार, दूसरा प्राइस ने जो ओपन हुआ है वो, और तीसरा प्राइस ने जो क्लोज दिया है वो। इस तरीके से एक पूरा बार बनता है। अब यह ओपन और यह क्लोज, और फिर ये पॉइंट होंगे हाई पॉइंट और लो पॉइंट। कोई भी बार ओपन प्राइस से शुरू होकर के और क्लोज प्राइस पर खत्म होता है। उसके बीच में जो हाई और लो दिन भर में लगे हैं उसको भी वह दिखाता है। तो अगली बार जब भी हम किसी बार को देखें तो उसका जो मिडिल पार्ट है वह उसके हाई को और लो को दिखाता है। मिडिल पार्ट के लेफ्ट हैंड साइड में ओपनिंग प्राइस रहता है और मिडिल साइड के राइट हैंड साइड में क्लोज प्राइस रहता है। अगर प्राइस जहां ओपन हुआ है उससे ऊपर जाकर के क्लोज हो रहा है तो हमें ग्रीन कलर का बार बनता हुआ दिखेगा, और अगर प्राइस जहां ओपन हो रहा है उससे नीचे जाकर के क्लोज हो रहा है तो हमें यह रेड कलर का बार बनता हुआ दिखेगा। यह जो मिडिल लाइन है यह हाई और लो को प्रदर्शित करती है। इसके बाद इस मिडिल लाइन या बार के लेफ्ट हैंड साइड में ओपन प्राइस रहता है और राइट हैंड साइड में क्लोज प्राइस रहता है। जैसे कि इस बियरिश बार में देखें तो यह इसका ओपन प्राइस है और यह जो पॉइंट है यह उसका क्लोज प्राइस है। क्योंकि ये क्लोज अपने लो के आसपास ही हुआ है तो इसमें नीचे का जो विक है वह हमें दिखाई नहीं दे रहा है और इसका जो हाई है वो हमें ओपन प्राइस से ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है। एक और बार देखें तो यह जो पॉइंट है यह उसका ओपन प्राइस, यह उसका क्लोज प्राइस, यह उसका हाई प्राइस और यह उसका लो प्राइस। ओपन और क्लोज पॉइंट के अलावा यह जो बॉडी है या बीच वाला जो बार है वह हमें वॉलेटिलिटी को दिखाता है। इस बार की बॉडी है उसकी लंबाई जितनी होगी उतनी ही ज्यादा वॉलेटिलिटी ज्यादा होगी। इस बार के कंपैरिजन में इस बार के अंदर वॉलेटिलिटी ज्यादा है तो इस दिन वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा रही होगी। इस दिन भी लंबाई काफी अच्छी है तो वॉलेटिलिटी काफी अच्छी रही होगी। हाई और लो के अंदर जो डिफरेंस है वह ज्यादा रहा होगा। मतलब सीधा है कि अगर बार साइज छोटा होगा तो वॉलेटिलिटी कम होगी और बार का साइज अगर ज्यादा है तो वॉलेटिलिटी ज्यादा है। वॉलेटिलिटी का एक ही मतलब हम यहाँ निकालेंगे कि प्राइस के हाई और लो के बीच में कितना डिफरेंस है। अगर ज्यादा डिफरेंस है तो प्राइस ज्यादा वॉलेटाइल है और हाई और लो के बीच में कम डिफरेंस है तो प्राइस कम वॉलेटाइल। अब लाइन chart और bar chart में क्या अंतर रहेगा? लाइन chart में प्राइस के केवल हम क्लोज प्राइस को लेकर के लाइन बना रहे थे, लेकिन bar chart के अंदर हमारे पास ओपन प्राइस भी है, हाई प्राइस भी है, लो प्राइस भी है और क्लोज प्राइस भी है। इन चारों पॉइंट को हम एक बार में ही देख करके पता लगा सकते हैं कि प्राइस कहाँ ओपन हुआ, कहाँ तक गया, कितना लो पॉइंट गया और कहाँ क्लोज हुआ। दूसरी चीज, बार के साइज के आधार पर हम वॉलेटिलिटी का पता लगा सकते हैं कि वॉलेटिलिटी कम है या ज्यादा है।